बच्चों, आज हम सबजियों के नाम जानेंगे हिंदी और अंग्रेजी में सबजियों को क्या कहते हैं, ये सीखेंगे ये है प्याज, हिंदी में इसे प्याज कहते हैं और इंग्लिश में कहते हैं अनियन यह हराप्याज इंगलिश में इसे कहते हैं Spring Onion इंदी में इसे चुकंदर कहते हैं और इंगलिश में कहते हैं Beet Root इसे शलजम कहते हैं और इंगलिश में कहते हैं Turnip इसे लूबिया की फली कहते हैं और इंगलिश में इसको कहते हैं Cow Peer यह गौर की फली है और इंगलिश में इसको कहते हैं Cluster Bean सेम की फली हिंदी में इसे सेम की फली कहते हैं और इंगलिश में कहते हैं Runner Beans फली इसको हिंदी में फली कहते हैं और इंगलिश में French Beans कच्चा आम इसको इंगलिश में कहते हैं Raw Mango गाजर हिंदी में गाजर और इंग्लिश में कैरट बैगन हिंदी में बैगन कहते हैं और इंग्लिश में ब्रिंजर या फिर एक प्लांट भी कहते हैं ये हैं अद्रक इंग्लिश में इसे जिंजर कहते हैं लहसुन हिंदी में लहसुन और इंगलिश में इसे garlic कहते हैं हरी मिर्च हिंदी में हरी मिर्च और इंगलिश में green chilli इसे हिंदी में methi कहते हैं और इंगलिश में fenugreek leaves ये है अर्बी हिंदी में अर्भी और इंग्लिश में बोलते हैं टैरो रूट्स अर्भी के पत्ते इसे हिंदी में अर्भी के पत्ते और इंग्लिश में टैरो लीव्स इस सबजी को हिंदी में कहते हैं कुंदुरू और इंग्लिश में कहते हैं आईवी गॉर्ड ये है लाल चौलाई हिंदी में लाल चौलाई और इंग्लिश में Red Amarnath Leaves ये है हरी चौलाई और इंग्लिश में Green Amarnath Leaves इसे हिंदी में खीरा कहते हैं और इंग्लिश में कुकमबर ये है सोया हिंदी में इसे सोया कहते हैं और इंग्लिश में डिल लीव्स हिंदी में इसे कहा जाता है शतावरी और इंग्लिश में इसे कहते हैं अस्पारगस ये है आलू ये तो आप सब बहुत अच्छी तरह जानते होंगे इसे इंग्लिश में कहते हैं पटेटो ये है टमाटर, हिंदी में टमाटर और इंग्लिश में टुमेटो इस सब चीकों हिंदी में मटर कहते हैं और इंग्लिश में कहते हैं पी इसे पत्ता गोबी कहते हैं और इंग्लिश में कहते हैं कैबेज इसे हिंदी में फूल गोभी कहते हैं और इंग्लिश में कहते हैं कॉली फ्लावर इसे हरा गोभी कहते हैं हिंदी में हरा गोभी और इंग्लिश में ब्रॉकुली ये है पालक हिंदी में पालक कहते हैं और इंग्लिश में इस्पिनेच ये है हराधनिया, इंग्लिश में इसे कहते हैं coriander leaves, ये है पेठा, हिंदी में इसे पेठा कहते हैं और इंग्लिश में कहते हैं ash gourd, करी पत्ते, इंग्लिश में इसे कहते हैं curry leaves, चिचिंडा हिंदी में इसे चिचिंडा कहते हैं और इंग्लिश में कहते हैं स्नेक गॉर्ड सेंगरी की फली इंग्लिश में इसे कहते हैं रैडिश पॉर्ट्स पुदीना हिंदी में पुदीना और इंग्लिश में मिंट मूली, हिंदी में इसे मूली कहते हैं और इंगलिश में ड्रेक्कन रैडिश रतालू, इस सबजी को रतालू कहते हैं और इंगलिश में यैम ये है अजमोद, इंगलिश में इसे कहते हैं सैलिरी Salary Bamboo Shoot English में इसे कहते हैं Bamboo Shoot Shimla Mirch Hindi में Shimla Mirch कहते हैं और English में Bell Pepper या फिर Capsicum भी कहते हैं Hindi में इसे बथुआ कहते हैं और English में White Ghost Fort या फिर इसे Wild Spinach भी बोल सकते हैं इसे कहते हैं कमल ककडी Hindi में कमल ककडी कहते हैं और English में इसको कहते हैं Lotus Stem ये है कद्दू Hindi में कद्दू और English में इसको कहते हैं Pumpkin इस सब्ची को Hindi में भिंडी कहते हैं और इंग्लिश में कहते हैं Lady Finger या फिर इसे ओपरा भी कह सकते हैं परवल हिंदी में इस सबजी को परवल कहते हैं और इंग्लिश में कहते हैं Pointed Gord ये है ककोरा हिंदी में इस सबजी को ककोरा कहते हैं और इंग्लिश में इसको कहते हैं Spine Gord हमारी next सबजी है हाथी चक हिंदी में इसे हाथी चक कहते हैं और इंगलिश में कहते हैं आठी चोप सहजन की फली हिंदी में सहजन की फली और इंगलिश में इसको कहते हैं ड्रमिस्टिक कच्चा केला कच्चा के इलाबी सबजियों में इस्तिमाल होता है इंग्लिश में इसको कहते हैं रो बनाना कच्चा पापीता हिंदी में कच्चा पापीता और इंग्लिश में इसको कहते हैं रो पापाया कुकुरमुत्ता हिंदी में कुकुर्मुत्ता और इंग्लिश में इसको कहते हैं मश्रूम सर्सों का साग हिंदी में सर्सों का साग और इंग्लिश में कहते हैं मस्टर्ड ग्रीन्स सलात पत्ता इसको इंग्लिश में कहते हैं लेटूस हिंडी में इस सबजी को लॉकी कहते हैं और इंग्लिश में कहते हैं बॉटल गॉड करेला को इंग्लिश में कहते हैं बिटर गॉड बिंटर गॉड क्थवी ये हैं तुरे को इंग्लिश में कहते हैं रिजगन या फिर इस्पंज गॉड कि इसको हिंदी में कहते हैं तेन्डा और इंग्लिश में इसको कहते हैं ऐपल गॉडки एपल गर्ड